नमस्कार दोस्तों, मैं अमन आपका आपके चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों। और आज हम बात कर रहे हैं ट्राइडेंट लिमिटेड की। ट्राइडेंट का Q4 का रिजल्ट जो कि आज आने वाला है और शाम तक ये रिजल्ट आ जाएगा। इस रिजल्ट से इन्वेस्टर्स के लिए बहुत सी उम्मीदें लगी हुई हैं और अगर ये रिजल्ट आता है पॉजिटिव में तो आपके लिए इसमें क्या कुछ खास देखने के लिए मिलने वाला है, टारगेट क्या रहने वाला है दोस्तों, और अगर ये निगेटिव आता है तो इसका डाउन साइड कहां तक जाने वाला है। तो वीडियो में दोस्तों बने रहिए, ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला है। और अगर दोस्तों अगर आपने upstox में अभी तक अपना डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो आप अपना डीमेट अकाउंट हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के द्वारा ओपन कर सकते हैं, जिसके साथ आपके लिए मिलेगा वन फिफ्टी वन रुपीज़ हमारी तरफ से बिल्कुल सीधा आपके बैंक अकाउंट में गिफ्ट और दोस्तों साथ ही साथ एक फ्री स्टॉक जीतने का मौका। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, अकाउंट ओपन करना बिल्कुल फ्री है। सादा simple Aadhaar card, PAN card और बैंक अकाउंट की डिटेल के साथ आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, ट्राइडेंट की अगर हम बात कराएं तो ट्राइडेंट में जो इनका Q4 का रिजल्ट है, अगर जिस तरह से इन्होंने अपनी सेल्स यहाँ पर इस क्वार्टर की पेश की हैं तो वो उस हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही अच्छी देखने के लिए मिल रही हैं। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पर इनका प्रॉफिट जिस तरह से आपकी उम्मीदें हैं उस तरह से ही अगर देखने को मिलता है, जैसे कि इन्होंने लास्ट क्वार्टर में भी अच्छा प्रदर्शन दिखाया था और वहाँ से उम्मीदें और भी बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं, तो इसी तरह से अगर आपको ये रेवेन्यू के साथ साथ नेट इनकम भी बढ़ती हुई नज़र आती है और साथ ही साथ प्रॉफिट मार्जिन में भी आपके लिए अच्छा खासा ग्रोथ देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ पर जो टारगेट है वो ट्राइडेंट में आपके लिए ट्वेंटी रुपीस से लेकर के ट्वेंटी वन रुपीस तक के टारगेट रहने वाले हैं। और दोस्तों अगर यहीं पर ये रिजल्ट अगर थोड़ा भी इन्वेस्टर्स के हिसाब से अच्छा नहीं आता है तो इसकी जो डाउन साइड है आपके लिए चौदह रुपये पचास पैसे से पंद्रह रुपये तक जाने वाला है। तो ये दोनों ही चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ा पॉजिटिव ज़्यादा रहने वाला है, मतलब कि इसकी डाउन साइड कम और अप साइड ज़्यादा देखने के लिए मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए डिविडेंड भी देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों डिविडेंड के बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो डिविडेंड आप मैक्सिमम जो है पंद्रह पैसे से लेकर के बीस पैसे का डिविडेंड मान के चल सकते हैं। इससे ऊपर का डिविडेंड की अगर आप उम्मीद भी करते हैं तो आप फिर उस उम्मीद को टूटते हुए ही देखेंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा का डिविडेंड यहाँ पर देखने को नहीं मिलने वाला है। लेकिन अगर इस प्राइस के हिसाब से देखें या फिर जिस तरह से इनका पास्ट में रहा है उस हिसाब से देखें तो ठीक-ठाक भी रहेगा, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा कम है। जैसे कि अगर देखें तो I R F ने आपके लिए एक रुपए से ऊपर का डिविडेंड दिया, वहीं आरबीएनएल ने एक रुपए से ऊपर का डिविडेंड दिया, वो शेयर भी अप्रॉक्स ट्वेंटी रुपीज़ के लेवल, लेकिन इनका प्राइस आज आपके लिए जरूर सेवेंटीन रुपीज़ का देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में इसमें बहुत ही तेज की जंप आई, जो कि आप देख सकते हैं शेयर तीस परसेंट से ऊपर भागता हुआ नजर आया। और वहां से जो शेयर में अभी तक ये गिरावट हुई है, ये ओनली ऑन प्रॉफिट बुकिंग की वजह से गिरावट हुई है, क्योंकि यहाँ पर अगर प्रॉफिट बुक नहीं करते हैं तो आपके लिए ज़रूर आपके हाथ से मौका छीन के कोई और ले जाएगा। जैसे कि अगर मैं अपनी पर्सनल बात करूँ तो मैंने भी यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लिया और मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैं वापस से इसको बाय करके रख लूँगा, क्योंकि मुझे पता है कि प्रॉफिट बुकिंग तो होना कंपलसरी है। इसी वजह से मैंने भी प्रॉफिट बुक कर लिया और वापस से इसमें थोड़ा सा और वेट करने से बाद मैं इसमें दोबारा से इन्वेस्ट कर लूँगा, क्योंकि ये मुझे शेयर पर्सनली बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि इनका जो फ्यूचर का प्लान है और जिस तरह से इनका विजन है 2025 का, और जिस तरह से ये प्रकृति को लेकर के बहुत ज़्यादा सतर्क हैं, उसी वजह से मुझे ये कंपनी बहुत ही अच्छी लगती है, जिस तरह का इनका बिजनेस है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, आपकी नज़र में क्या है? क्यू फोर का रिजल्ट जो है शाम तक आ जाएगा, जैसे ही आता है आपके लिए अपडेट मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा।